हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित गुप्ता और मैं आपके लिए लेके आया हूं ये वीडियो जिसमें हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप भारत में बैठे-बैठे ग्लोबल लीडर्स जैसे कि फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल और एप्पल जैसी बड़ी कंपनी जो अपने फील्ड में लीड करती हैं उनमें कैसे हम निवेश कर सकते हैं। ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन्हें ज़्यादा सिरदर्दी नहीं चाहिए और एक फ़िक्स रिटर्न उनको मिलता रहना चाहिए। दोस्तों, शेयर मार्केट में या कहीं भी सारा खेल रिस्क और रिवार्ड का है। जितना रिस्क आप लेने की काबिलियत रखते हैं उतने ही रिटर्न्स आपको मिलेंगे। अगर आप रिस्क कम करते हैं तो रिवार्ड भी कम हो जाता है। और इस वीडियो में हम जिस शेयर की बात करने वाले हैं उसमें बहुत कम रिस्क है और जो रिटर्न्स आपको इसमें मिल सकते हैं वो एफडी, सेविंग अकाउंट और एसआईपी से ज़्यादा मिलने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जिस शेयर की आज हम इस वीडियो में बात करेंगे वो आपके सामने है। ये शेयर मोतीलाल ओसवाल का है जो ज़ीरोधा में आपको n100 और एंजल ब्रोकिंग में mon100 के नाम से मिलेगा। दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस शेयर ने लास्ट टेन इयर्स में किस तरह के रिटर्न्स दिए हैं। और मैं आपको बताता चलूँ कि इस शेयर में जो कंपनीज़ हैं उनका मार्केट कैप बहुत ज़्यादा है और वो सारी ब्रांडेड कंपनीज़ हैं। आइए इस शेयर के बारे में और डिटेल्स में बात करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि n100 है क्या। यहाँ पे एन अल्फ़ाबेट का मतलब है नास्दाक, जो कि इंडिकेटर है अमेरिकन शेयर मार्केट का, जैसे कि इंडियन शेयर मार्केट का निफ्टी है। और हंड्रेड का मतलब है टॉप हंड्रेड कंपनीज जो कि लिस्टेड हैं अमेरिकन शेयर मार्केट में। इन्हीं हंड्रेड कंपनीज के शेयर्स का एक फंड मोतीलाल ओसवाल ने बनाया है जिसे हम n100 या mon100 कहते हैं। ये हंड्रेड कंपनीज अपने फील्ड में मार्केट लीडर्स हैं जिनका कोई मुकाबला नहीं है। आइए अब हम लोग चेक करते हैं कि इस शेयर ने पिछले दस सालों में किस तरह के रिटर्न्स निवेशकों को दिए हैं। अगर हम लोग वाई टी डी यानी ईयर टिल डेट या इस साल की शुरुआत एक जनवरी 2021 से इसके रिटर्न्स देखते हैं तो इसने ये आठ दशमलव आठ सिक्स परसेंट के रिटर्न्स एक जनवरी से अभी तक निवेशकों को दिए हैं। और अगर हम पिछले पाँच सालों के रिटर्न्स देखें तो इसने दो सौ अड़तीस दशमलव तीन दो परसेंट के एब्सोल्यूट और सत्ताईस दशमलव पाँच नौ परसेंट के एनुअलाइज्ड या कंपाउंडिंग रिटर्न्स दिए हैं। अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से देखें तो अगर कोई भी इसमें सत्रह जून 2016 को दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करता तो उसकी वैल्यू आज तैंतीस हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये चालीस पैसे हो गई होती। अब पिछले दस सालों के रिटर्न्स भी चेक करते हैं। पिछले दस सालों में इस शेयर ने 913 परसेंट के एब्सोल्यूट और 26 परसेंट के एनुअलाइज्ड यानी कि कंपाउंडिंग रिटर्न्स दिए हैं। इन्वेस्टमेंट से अगर इसको देखते हैं तो आप देखेंगे कि इसने पिछले दस सालों में दस हज़ार रुपये की कीमत एक लाख एक हज़ार तीन सौ इक्यावन रुपये दस पैसे कर दी है। दोस्तों, अब देखते हैं कि n100 में किस इंडस्ट्री का कितना वेटेज है, मतलब कि किस सेक्टर में इस फंड ने कितने परसेंट होल्डिंग ले रखी है।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस शेयर ने इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी सेक्टर में सबसे ज़्यादा होल्डिंग बनाई हुई है, जो कि 43 परसेंट है। कम्युनिकेशन सर्विसेज में 23 परसेंट की होल्डिंग, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी में 16 परसेंट, हेल्थ केयर में 9 परसेंट, कंज्यूमर स्टेपल्स में 6 परसेंट, इंडस्ट्रियल में 3 परसेंट की होल्डिंग ले रखी है। यहाँ पे आप नंबर ऑफ़ कंपनीज़ की भी डिटेल्स देख सकते हैं कि किस सेक्टर की कितनी कंपनीज़ में होल्डिंग बना रखी है। दोस्तों, यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि अगर हम IT और हेल्थ केयर सेक्टर दोनों का वेटेज चेक करें तो ये 52 परसेंट निकल के आता है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और यही रीज़न है कि इसके रिटर्न भी बहुत अच्छे रहते हैं और मेरा मानना है कि फ्यूचर में भी ये ऐसे ही रिटर्न्स निवेशकों को देता रहेगा। दोस्तों, अब हम देखेंगे कि n100 में वो टॉप टेन कंपनीज कौन सी हैं जिसमें सबसे ज़्यादा होल्डिंग है। तो नंबर एक पे जो कंपनी है उसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट और इसमें n100 का नौ दशमलव नौ पाँच परसेंट का शेयर है। नंबर दो पे है एप्पल, इसमें नौ दशमलव पाँच नौ परसेंट का शेयर। नंबर तीन पे है अमेजन, इसमें नौ दशमलव दो नौ परसेंट का शेयर। नंबर चार पे है फेसबुक, इसमें चार दशमलव पाँच सात परसेंट का शेयर। नंबर पाँच पे है अल्फ़ाबेट, इसमें चार दशमलव पाँच चार परसेंट का शेयर है। नंबर छः पे है अल्फ़ाबेट क्लास ए, इसमें तीन दशमलव नौ आठ परसेंट का शेयर है। नंबर सात पे है इंटेल और इसमें तीन दशमलव एक एक परसेंट का शेयर है। नंबर आठ पे है पेप्सिको, इसमें दो दशमलव नौ सात परसेंट का शेयर है। नंबर नौ पे है सिस्को, इसमें दो दशमलव दो चार परसेंट का शेयर है। और नंबर दस पे है कॉमकास्ट और इसमें दो दशमलव एक एक परसेंट का शेयर है। अगर हम इन टॉप टेन कंपनीज का टोटल शेयर कैलकुलेट करते हैं तो ये बावन दशमलव तीन पाँच परसेंट निकल के आता है। दोस्तों, ये जो टॉप टेन कंपनीज है, आशा करता हूँ आप सभी लोग इनके बारे में अच्छे से जानते होंगे। अगर आप नहीं जानते हैं तो बताना चाहूँगा कि ये वो कंपनीज हैं जो अगर बंद हो जाएं तो दुनिया में त्राहिमाम मच जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। ये टेन कंपनीज ही n100 का बेस हैं, जो इसको और सभी शेयर के मुकाबले अच्छी पोजीशन में रखता है और निवेशकों को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। दोस्तों, अब हम समझेंगे रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो को। इन्वेस्टमेंट हो या कोई बिजनेस या आपकी ज़िंदगी का कोई डिसीजन, ये फॉर्मूला आपको हर जगह यूज़ करना पड़ता है। यहाँ मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, risk and reward directly proportional होते हैं। अगर आप रिस्क कम करेंगे तो रिवार्ड ऑटोमेटिक कम हो जाता है। आइए इसको स्क्रीन पे जो ग्राफ है उससे समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी ऐसे स्टॉक में जो अभी-अभी मार्केट में आया है, हो सकता है वो शेयर आपको बहुत अच्छे रिटर्न दे दे और मार्केट में वो बहुत जल्दी अपनी पकड़ बना ले, क्योंकि किसी को नहीं पता उस शेयर का फ्यूचर क्या होगा, क्योंकि उसका कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है। और दूसरी तरफ ये भी हो सकता है कि वो आपको बिल्कुल भी रिटर्न ना दे।
मेन चीज़ यहाँ पे समझने वाली ये है कि अगर आप ऐसे हाई रिस्क वाले शेयर में इन्वेस्ट करने का डिसीजन लेते हैं तो रिवार्ड्स भी हाई हो सकते हैं। दूसरी तरफ आप कहीं भी इन्वेस्ट ना करो और अपने पास कैश रखो तो इसमें कोई रिस्क नहीं है, बट रिवार्ड भी कोई नहीं है। आप, आपका पैसा उतने का उतना ही आपके पास रहेगा और सभी की रिस्क लेने की कैपेसिटी अलग-अलग होती है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, thanks for watching.